आकाशवाणी भोपाल की प्रस्तुति, Sidhi Zile ki Chitthii, आलेख-सचिन्द्र मिश्र, वाचन स्वर-नवनीत चौबे। सीधी जिले में इन दिनों मौसम में काफी उतार चढ़ाव देखा जा रहा है। कभी तेज धूप खिलती है तो कभी बादल छाए रहते हैं और अक्सर बारिश होने की स्थितियां बन रही है। इस वजह से तापमान में भी जल्दी जल्दी बदलाव आ रहा है। मौसम में हो रहे उतार चढ़ाव से संक्रामक रोग बढ़ गए हैं। सीधी जिले में खरीफ फसल हेतु एक लाख पचहत्तर हजार हेक्टेयर से अधिक क्षेत्र में बोनी का लक्ष्य रखा गया है। पिछले वर्ष जिले में एक लाख अड़सठ हजार हेक्टेयर से अधिक क्षेत्र में बोनी की गई थी। कृषि उप संचालक ने बताया है कि इन दिनों जिले में मक्के की बोनी का काम तेजी से चल रहा है। पिछले वर्ष दस हजार पांच सौ पचपन क्विंटल बीज का वितरण किया गया था। इस वर्ष ग्यारह हजार चार सौ पैंतालीस क्विंटल बीज के वितरण का लक्ष्य रखा गया है। जिले के किसानों से अपील की गई है कि वे अपने नजदीकी क्षेत्रों और कृषि विस्तार अधिकारियों से संपर्क कर बीज हासिल करें। मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर बीएल मिश्र ने बताया कि सीधी जिले में अब तक 9,216 से अधिक लोग कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं। 9,101 व्यक्तियों को स्वस्थ होने के बाद डिस्चार्ज किया जा चुका है। अब जिले में करीब अट्ठाईस एक्टिव केस हैं और अब तक मृत्यु के कुल सत्यासी प्रकरण की पुष्टि हुई है। पिछले दिनों मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से आपदा प्रबंधन समूह के सदस्यों से संवाद किया। इस सिलसिले में मुख्यमंत्री ने सीधी जिले की सांसद श्रीमती रीति पाठक और विधायक कुंवर सिंह सहित प्रशासनिक अधिकारियों से कोरोना संक्रमण की रोकथाम पर चर्चा की। उन्होंने अनलॉक की स्थिति में विशेष सावधानी और कोरोना संक्रमण रोकने के सभी उपायों को अपनाने का आह्वान किया। सीधी जिला कलेक्टर रविन्द्र चौधरी ने कहा है कि सभी आयुष्मान कार्डधारियों को मुख्यमंत्री कोविड उपचार योजना का लाभ मिलेगा। इस योजना के अंतर्गत मरीजों को सीटी स्कैन सहित अन्य जांचों का निःशुल्क लाभ प्राप्त होगा। यदि परिवार के एक सदस्य के पास कार्ड है तो अन्य सदस्यों को भी लाभ मिलेगा। सीधी जिला पुलिस अधीक्षक पंकज कुमावत ने रबी विपणन वर्ष 2021-22 में गेहूं, चना, मसूर एवं सरसों की विशेष निगरानी के लिए चेक पोस्ट में कर्मचारियों की ड्यूटी लगाई है। ये कर्मचारी अन्य जिलों से अवैध रूप से अनाज के आवागमन पर निगरानी का काम करेंगे। दीनदयाल अंत्योदय रसोई केंद्र सीधी में दोनों समय गरीबों को निःशुल्क भोजन उपलब्ध कराया जा रहा है। पूर्व में सुबह दस बजे से दोपहर तीन बजे तक भोजन उपलब्ध करवाया जा रहा था तथा भोजन की व्यवस्था में पहले प्रति थाली दस रुपये लिया जाता था, लेकिन लॉकडाउन में जिनके पास पैसे नहीं हैं उन्हें निःशुल्क भोजन भी कराया जा रहा है। दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के तहत संचालित आश्रय स्थल में कोरोना संक्रमण से कोविड केयर सेंटर में भर्ती मरीजों के परिजन भी आश्रय स्थल में रुक रहे हैं। सभी के लिए आश्रय स्थल में रुकने की निःशुल्क सुविधा है। सीधी जिला कलेक्टर ने Madhya Pradesh state civil supplies corporation के जिला प्रबंधक को खाद्यान्न उठाव तथा शासकीय उचित मूल्य दुकानों से निर्धारित समयावधि में प्रदाय नहीं करने के कारण नोटिस जारी किया है। दूसरी ओर हितग्राही परिवारों को अप्रैल, मई एवं जून का नियमित राशन तथा दो माह का राशन एक मुश्त दिए जाने के निर्देश भी दिए हैं।
पिछले दिनों जिला कलेक्टर ने ग्राम तिलमानी फड़ में चल रहे तेंदुपत्ता संग्रहण कार्य का निरीक्षण किया। उन्होंने ग्रामवासियों से चर्चा कर उन्हें कोरोना का टीका लगवाने के लिए प्रेरित किया। पिछले दिनों सीधी सांसद श्रीमती रीति पाठक, जिला कलेक्टर रविंद्र कुमार चौधरी और पुलिस अधीक्षक पंकज कुमावत ने अंकुर अभियान अंतर्गत कलेक्ट्रेट परिसर में पौधारोपण कर पर्यावरण संरक्षण का संदेश दिया। इस अवसर पर लोगों को पर्यावरण संरक्षण एवं संवर्धन के प्रति जागरूक करने के लिए रीवा मध्य प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के प्रचार रथ को रवाना किया गया। इस अवसर पर सांसद श्रीमती पाठक ने कहा कि पर्यावरण का संरक्षण एवं संवर्धन हम सभी की नैतिक ज़िम्मेदारी है। अपनी भावी पीढ़ी के लिए एक स्वस्थ सुरक्षित पर्यावरण की भेंट के लिए हम सभी को अपने आसपास के पर्यावरण की सुरक्षा करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि हमें पौधे लगाकर उनका संवर्धन भी करना चाहिए। उन्होंने सिंगल यूज़ प्लास्टिक का उपयोग नहीं करने का आह्वान भी किया। पिछले दिनों सीधी ज़िले में वट सावित्री और शनि जयंती के पर्व धार्मिक आस्था के साथ मनाए गए। कोविड दिशा निर्देशों का पालन करते हुए महिलाओं ने जहाँ वट वृक्ष की पूजा की, वहीं शनि जयंती पर श्रद्धालुओं ने घर पर ही पूजा अर्चना की। इन दिनों ज़िले में शादी ब्याह का माहौल बना हुआ है। विवाह की तैयारियों से संबंधित खरीदारी करने के लिए बाजारों में रौनक देखी जा रही है। खरीदार कोविड दिशा निर्देशों का पालन करते हुए दुकानों से वैवाहिक कार्यक्रमों में काम आने वाले आवश्यक सामान की खरीदी कर रहे हैं। कपड़ा, बर्तन, इलेक्ट्रॉनिक और आभूषणों की दुकानों पर खरीदार पहुँच रहे हैं। ज़िले की चिट्ठी समाप्त हुई।